मित्रों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आपका कल्याण करेंगी। मित्रों, kartik महीने को हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र दिन माना जाता है। इस महीने में दान पुण्य और पूजा पाठ तथा स्नान करने का बहुत बड़ा महत्व होता है तथा kartik के महीने में ब्राह्मण को भोजन कराना तथा गाय का दान करना, तुलसी का दान करना, आंवले का दान करना तथा अन्य का दान करने का बहुत बड़ा महत्व होता है। माना जाता है कि kartik के महीने में किया गया धार्मिक कार्य अत्यंत गुना फलदायी होता है। शास्त्रों के अनुसार ये पूरा महीना साल का सबसे पवित्र महीना माना जाता है। इसी महीने में ज़्यादातर व्रत और त्यौहार पड़ते हैं, इसलिए kartik का महीना भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। kartik के महीने में भगवान शिव ने राक्षस त्रिपुरासुर का वध किया था। इस दिन से जुड़ी कथा को विस्तार से जानेंगे, लेकिन यह सब जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, पौराणिक कथा के अनुसार तारकासुर नाम का एक राक्षस रहता था, जिसके तीन पुत्र थे। भगवान शिव के बड़े पुत्र kartik ने तारकासुर का वध किया। अपने पिता की हत्या की खबर सुन तीनों पुत्र बहुत दुखी हुए। तीनों ने मिलकर ब्रह्मा जी से वरदान मांगने के लिए घोर तपस्या की। ब्रह्मा जी तीनों की तपस्या से प्रसन्न हो गए और बोले कि मांगो, क्या वरदान मांगना चाहते हो। तीनों ने ब्रह्मा जी से अमर होने का वरदान मांगा, लेकिन ब्रह्मा जी ने उन्हें इसके अलावा कोई दूसरा वरदान मांगने को कहा। तीनों ने मिलकर फिर सोचा और इस बार ब्रह्मा जी से तीन अलग-अलग नगरों का निर्माण करवाने के लिए कहा, जिसमें सभी बैठकर सारी पृथ्वी और आकाश में घूमा जा सके। एक हजार साल बाद जब हम मिले तो हम तीनों के नगर मिलकर एक हो जाएं और जो देवता तीनों नगरों को एक ही बाण से नष्ट करने की क्षमता रखता हो वही हमारी मृत्यु का कारण हो। ब्रह्मा जी ने उन्हें यह वरदान दे दिया। तीनों वरदान पाकर बहुत खुश हुए। ब्रह्मा जी के कहने पर मय दानव ने अपने लिए तीन नगरों का निर्माण किया। तीनों ने मिलकर तीनों लोकों पर अपना अधिकार जमा लिया।
इंद्र देवता इन तीनों राक्षसों से भयभीत हुए और भगवान शंकर की शरण में गए। इंद्र की बात सुनकर भगवान शिव ने इन दानवों का नाश करने के लिए एक दिव्य रथ का निर्माण किया। इस दिव्य रथ की हर चीज देवताओं से बनी थी। चंद्रमा और सूर्य से पहिया बना हुआ था। इंद्र, वरुण, यम और कुबेर के रथ के चाल घोड़े से बने थे। हिमालय धनुष बने और शेष नाग प्रत्यंचा बने। भगवान शिव खुद बाण बने और बाण की नोक बने अग्निदेव। इस दिव्य रथ पर सवार हुए खुद भगवान शिव भगवानों से बने इस रथ और तीनों भाइयों के बीच भयंकर युद्ध हुआ। जैसे ही ये तीनों रथ एक सीध में आए, भगवान शिव ने बाण छोड़ दिया, तीनों का नाश हो गया। इसी वध के बाद भगवान शिव को त्रिपुरारी कहा जाने लगा। यह वध Kartik Maas की पूर्णिमा को हुआ था, इसलिए इस दिन को त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है।